हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro के Realme UI 2.0 के May मंथ के न्यू बीटा अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने अपने Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro के अंदर Realme UI 2.0 का May मंथ का बीटा अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है और ये अपडेट उन्हीं यूजर को मिलेगा जिन्होंने Realme UI 2.0 का अपडेट कर लिए होंगे, उन्हीं यूजर को ये अपडेट मिलेगा। और जिन्होंने अभी तक Realme UI 2.0 का अपडेट नहीं किए होंगे उन यूजर को ये अपडेट जो है नहीं मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे Realme 7 का मॉडल नंबर RMX2151 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है C.06 है और इस अपडेट का जो साइज है छह सौ बहत्तर एम बी का है और ये बीटा अपडेट है दोस्तों। और वही Realme Narzo 20 Pro का मॉडल नंबर RMX2161 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है C.06 है और इस अपडेट का जो साइज है छह सौ सड़सठ एम बी का है। दोस्तों इन दोनों डिवाइसेस का जो मॉडल नंबर है वो अलग है और साथ में दोस्तों इस बार उसका अपडेट साइज भी अलग है, लेकिन दोस्तों दोनों का जो अपडेट वर्जन है सेम है और हमेशा सेम ही रहता है दोस्तों। यहाँ पर नीचे देखेंगे अबाउट दिस अपडेट में लिखा है this release include Android security patch, fix some unknown issues and improve the system stability. तो ये था दोस्तों Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro के बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की। तो यहाँ पर दोस्तों इन दोनों डिवाइसेस का जो अपडेट लॉग है दोनों का same to same update log है दोस्तों। जहां पर सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर फिफ्थ अप्रैल 2021 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये मई का अपडेट है, मई में रोल आउट हुआ है, लेकिन अप्रैल का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर कैमरा के अंदर इमेज क्वालिटी को ऑप्टिमाइज करके और अच्छा किया है, जिससे कि फोटो वगैरह बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप पोर्ट्रेट मोड में शूटिंग वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर स्क्रीन फ्लिकरिंग का प्रॉब्लम होता था, स्क्रीन जो है फ्लिकर करने लगता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो सेटिंग के अंदर अगर आप स्प्लिट स्क्रीन को ओपन करते हैं तो उस टाइम पर डिस्प्ले इशू देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों डार्क मोड कंडीशन में भी डिस्प्ले इशू देखने को मिलता था, डिस्प्ले में प्रॉब्लम करता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है।
इसके अलावा बात करें अगले चेंज की, तो यहाँ पर दोस्तों कुछ सिचुएशन में अगर आप स्टेटस बार से नोटिफिकेशन पैनल से कोई से भी आइकन वगैरह ओपन करते हैं, ऑन करते हैं, तो उस टाइम पर भी डिस्प्ले इशू देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों अगर आप होम स्क्रीन से स्प्लिट स्क्रीन में स्विच करते हैं तो उस टाइम पर एनिमेशन में प्रॉब्लम होता था, एनिमेशन जो है ठीक से वर्क नहीं करता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर अगर आप नेटफ्लिक्स वगैरह ओपन करते थे तो उस टाइम पर ऑटो रीस्टार्ट का प्रॉब्लम होता था, जिससे कि नेटफ्लिक्स वगैरह ठीक से ओपन नहीं हो पाता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर दोस्तों यहाँ पर सिस्टम परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज किया है और सिस्टम स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। तो ये था दोस्तों Realme 7 and Narzo 20 Pro का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।